सब्सक्राइब अबर चैनल एंड हिट तो बेल आइकन तो गेट अपडेट आफ यूर वर्ड टपलस के पॉपलर शो तू सुरज में सांच पियर जिसे जुड़ी एक और अपडेट को लेके आ गए हैं जहां पर भी आपको कहानी में देखने को मिल रहा है कि कहानी पुरी तरह से बदल चुकी है और इसी के साथ साथ वो हो रहा है कहानी में जिसकी कलतना भी शायद किसी न ना की हो कि कैसे कनक को चल गया है पता कि मीरा ने दो साल पहले चली थी एक गंदी चाल जिससे वो मा को पा सके क्योंकि जब माने बताई यह सारी सचाए कि कैसे सुमन के हातों होगा था एक अक्सिडेंट और जिससे उसे बचाने के लिए मीरा ने रखी थी उसके सामने ये शर्ख कि अगर तुम उससे शादी कर लोगे तो मैं सुमन को इस केस से बचा लूँगी जिसके बाद उमा को मजबूरन करने पड़ी थी इस मीरा से शादी लेकिन जब ये बात पदा चल गई है कनक को तो उसने कर लिया है फैसला कि वो मीरा के सच को भार लाके ही रहेगी जिसके लिए उसने ड्रामा शुरू कर दिया है जहां पर उसने सब के सामने ये जाहिर कर दिया है कि सुमन की हो चुके है मार और उसके बाद सबसे बड़ा जटका तो मीरा को ही लगा कि कैसे सुमन ने अपने आपको माड लिया है और वही कहानी में जहां जल्द आपको देखने को मिल सकता है कि कैसे सुमन छुप रही होगी भाबो के घर में और वही अदित्य पहुँच जाएगा और हो सकता है कि वो सुमन को देख भी ले जिसके बाद अदित्य क्या करेगा क्या वो बता देगा मीरा को सारी सच्चाई या फिर खेल देगा एक और नया खेल जहां पर वो कनक का साथ देदेगा अर उसी के साथ आ रहे हैं ये भी खबरे कि कैसे उमा तीन दिन में करने वाला है कनक से शादी वो भी मीरा के ही सामने जिस कबर को सुन मीरा के तो होशी उड़ गए क्योंकि जब सुमन ही नहीं रही तो किस वज़े से ब्लैक मेल होगा हुमा तो वो कर लेगा फैसला कि वो अपनी कनक के साथ ही रहेगा जिसके बाद कहानी और भी ज़ादर दिलचस्पोती चली जाएगी तब देखना दिलचस्पोने वाला है कि क्या कनक का ये प्लैन मीरा की सचाई को लाएगा बाहर या फिर होगा कोई और ही नया ड्रामा तब जो भी हो शो में आप तक पहुंसती रही ये सारी खबर तो बने रही है हमारे साथ और साती साथ सिस्क्राइब जरू कर लीजे हमारा चैनल 24x7 Online News Newsroom किरपो Subscribe our channel and hit the bell icon to get the latest update of your world